उर्दू किसकी भाषा है? किसने कहा? दोबारा मत कहिएगा, उर्दू हमारी भाषा है। ये जाहिल जो 1400 साल से अपने साइज का पजामा नहीं बना रहे, ये इनकी भाषा होगी? किस दुनिया में कौन सी भाषा है? कहां सुना था आपने कि उर्दू उनकी भाषा है? फिराक गोरखपुरी कौन थे? कृष्णचंद्र पंत कौन थे? उर्दू हमारी जबान है, इसी मिट्टी की जबान है, इनकी जबान नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। लेकिन उन्होंने ऐसा आपको फंसाया कि आज 2024 का भारतीय इस सनातन धर्म सभा के सभागार में बैठ करके पुष्पेंद्र के सामने पूरे कॉन्फिडेंस से कहा उर्दू मुसलमान की भाषा है। कहां से आए थे ये और कैसे कैसे नैरेटिव हैं, इसे आप चलाते हैं। इसलिए मैं सबसे विनती करता हूं, जिस विषय को नहीं जानते कोई आपकी बेइज्जती नहीं होने वाली, कोई आपको ये नहीं कहेगा ये कम पढ़ा लिखा है। मैं हजारों विषय को नहीं जानता, मैं तो पब्लिकली कह देता हूं कि भाई मुझसे इकोनॉमिक्स के बारे में बात मत करना। हाई स्कूल में 3 नंबर मैथमेटिक्स में ग्रेस मिला था, तब पास हुआ था मैं। लेकिन क्यों इसको हर बात को नहीं आता हमको, उससे आसानी हो जाती है कि कम से कम कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करते हैं आप। इसलिए एक और नैरेटिव है यहां, आज के युवा बच्चों को पूछ रहा हूं, ये मुगलई बिरयानी है, ये पूछो भाई, जहां से ये मुगल आए थे वहां धोने के लिए पानी था? तो चावल कौन से, कौन, कैसे उग गए? रेगिस्तान में चावल उग रहे थे। ये मुगलई बिरयानी है, ये हलवा हमारा है। अबे गधे, हलवा बनाने के लिए जो घी चाहिए, घी के लिए दूध चाहिए, वहां ऊंटनी दूध दे रही थी क्या जहां से आए थे तुम? लेकिन मुगलई बिरयानी है, मुगल से जोड़ दिया है। कैसे भूखे नंगे चोटे आए थे आपने उनको, आहा हा क्या तहजीब है ये, गंगा जमुना तहजीब है, गंगा भी मेरी है जमुना भी मेरी है, तहजीब तुम्हारी कहां से आ गई यहां पे? ये छोटे छोटे नैरेटिव ने आपके युवा बेटे बेटियों को मूर्ख बना रखा है। ये गजल, आ क्या बात है, वाह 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 वाह। एक था शायर, अभी मरा है, बड़ी मुश्किल से पीछा छूटा है। 90% सनातनी हिंदू शाम को थोड़ा सेंट वेंट लगा के मुशायरा सुनने जाते हैं। मुशायरा सुनिए, बुरी बात नहीं है, लेकिन मुशायरे में बैठ करके कोई आपको आपकी सभ्यता को उर्दू में गाली दे रहा और आप कहें वाह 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 क्या बात है, क्योंकि वाह वाह करना है, ये बताना है आप पड़ोसी को कि देखो मुझे उर्दू आती है। उससे अभी पीछा छूटा है। वो जीवित था तब भी बोलता था मैं, अब वो चले गए हैं, अल्लाह ने उनको बुला लिया, बड़ा एहसान किया, इस धरती से एक बोझ कम हुआ। वो एक शेर पढ़ता था, मैं इसलिए आपको कह रहा हूं कि आप विदेश में हैं, इन चीजों के घुमावे मत आइए।
वो जोर जोर से पढ़ता था कि जो आज साहिबे मसनद हैं। सुना था ये शेर की लाइन याद है? मध्य प्रदेश के रहने वाला था इंदौर का, और उसके नाम के आगे भी यही लगा था इंदौरी। देखिए सबको नाम पता है, लेकिन उसने जो पाखंड फैलाया वो नहीं पता है। वो खुल्लम खुल्ला आपसे कहता था कि जो आज साहिबे मसनद हैं, इसका मतलब समझे आपके नहीं? अब बताइए उर्दू समझने वाले जो कह रहे थे कि हाँ उर्दू मुसलमानों के लैंग्वेज, बताएं इसका मतलब क्या है? हैं? हाँ, मतलब जो राजा हैं, जो गद्दी पे बैठे हुए हैं, क्योंकि मसनद कहते हैं गोल वाले तकिए को, और पुराने जमाने में राजकाज करने के लिए मेज कुर्सी नहीं थी, गद्दे थे। और एक तकिया तो आपको इसलिए याद होगा कि फूल वाले चचा उससे बहुत खेलते थे, है ना, आता ना इधर उधर खेलते रहते थे। वो जिनकी थी उनके साथ नहीं थी, इनके साथ थी वो। तो जो लोग आज, यानी आज 2014 में या भारत में 1947 से लेकर के जो लोग सत्ता में हैं, वो उनके लिए कह रहा है कि जो आज इस सत्ता में हैं ये मकान मालिक नहीं, किराएदार हैं। वो सीधे सीधे आपसे मुंह कह रहा है कि हमारी सत्ता तुमने ली है, तुम किराएदार हो, मकान मालिक नहीं हो, हम हैं मकान मालिक। वो ये कह रहा है और आप कह रहे हैं वाह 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 वाह। इसलिए उर्दू ऐसी जबान है कि उसका नुक्ता ऊपर नीचे लगा दें तो बड़ा गड़बड़ हो जाता है। वही नुक्ता अगर एक ही शब्द के नीचे लगाते हैं और ऊपर लगाते हैं तो ऊपर लगाने से नुक्ता खुदा होता है, और नुक्ते को उठा करके नीचे लगा दे तो कहते हैं एक नुक्ता खुदा को जुदा कर देता है। इसलिए चीजों को समझिए, बिना जाने मत बोलिए, पढ़ लीजिए, जान लीजिए, तब किसी सार्वजनिक मंच पे कोई बात कहिएगा। इसलिए ये तमाम पाखंड जो हमारे देश में चल रहे हैं, ये हमारी अपनी मूर्खता के कारण है। महा महामूर्ख हम पे अपना ज्ञान दे रहे हैं क्योंकि हमने अपनी रूट को छोड़ दिया है। हम टेलीविजन देख करके रामायण जान पाए, टेलीविजन देख करके हम महाभारत जान पाए, और उसी टेलीविजन में यह बताया गया कि सुंदरता की निशानी तैमूर की अम्मी है। हर महिला, हर बेटी तैमूर की अम्मी बनने के लिए दीवानी हुई जा रही है। न मां के पास समय है, क्योंकि मां, मां को सास भी कभी बहू देखना है। सबने अपना और कौन सी लेटेस्ट साड़ी आई है उसी हिसाब से घर चलेगा।
मैं आज भी ये कहता हूं कि अगर अपनी बेटियों को साथ में टेलीविजन देखना है और सुंदरता की निशानी ही ढूंढनी है तो बाहुबली फिल्म की देवसेना भी तो खूबसूरत हो सकती है, वो रोल मॉडल क्यों नहीं बनी आपकी? और अगर सुंदरता की निशानी देखनी है इतिहास में तो मैं आज भी मानता हूं कि मेरे लिए और सारे सनातनियों के लिए अगर सुंदरता की कोई निशानी है तो शिवाजी की मां जीजाबाई है। शिवाजी शिवाजी नहीं होते अगर जीजाबाई नहीं होती। ये जीजाबाई थी जिसके कारण शिवाजी शिवाजी बने। इसलिए कपड़ों से अपने रोल मॉडल तय मत कीजिए, टेलीविजन देख करके भारत का इतिहास मत जानिए। अपने बीच में चलते फिरते लोग हैं जो काम कर रहे हैं, उसका सरनेम क्या, इसकी चिंता मत कीजिए, हल्के से पीठ थपथपा दीजिए, यही सबसे बड़ी ताकत है। इसलिए संविधान को बिना पढ़े संविधान में आप बात करते हैं, बिना जाने संविधान पे डिबेट है और वो सुबह से शाम संविधान को बदलने पे लगा हुआ है। इस संविधान में जब चित्र डले, चित्र छपे, जब बाहर आए, और अगर वो चित्रों वाला संविधान आपके हाथ तक आ जाता तो आप कंफ्यूज नहीं होते। इसमें बीजेपी, आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद और जन जागरण और मुस्लिम लीग, ये विषय ही नहीं आते। ये बेचारे तो थे नहीं, ये तो गरीब खामखा बोझ ढो रहे हैं, इनका कोई लेना देना नहीं है। उस संविधान में जो मैंने बताया ज्ञान व्यापी मस्जिद, जिसका असली मंदिर वहां लिखा हुआ है ज्ञान व्यापी मंदिर, लेकिन आपने मस्जिद चला दिया, मस्जिद चल रही है। जब ज्ञान व्यापी मस्जिद की बहुत सारी बातें हो रही थी तो उसमें हमारे एक दोस्त साथी, युवा साथी जैन हैं, जिसको आप सब लोग विष्णु शंकर जैन के नाम से जानते हैं, जो भारत के संवैधानिक तौर पे और भारत की पार्लियामेंट के तौर पे इस देश में माइनॉरिटी है। जब उसने उस ज्ञान व्यापी की लड़ाई लड़ी तब इस देश को पता चला।